JHARKHAND के Hazaribagh में रात का खाना खाने के बाद पैंतालीस जवानों की तबीयत खराब हो गई, जिसके बाद आनन फानन में food poisoning के शिकार हुए जवानों को इलाज के लिए सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया। बताया जा रहा है कि जवानों को दिए जाने वाले रात के खाने में छिपकली गिर गई थी, जिसे खाने के बाद सभी जवानों की तबीयत खराब हो गई। जवानों की खराब हालत देख बैरक में अफरा तफरी मच गई। आनन फानन में सभी जवानों को पास के सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां अभी उनकी हालत स्थिर बनी हुई है। जब इस मामले में JHARKHAND पुलिस मेंस एसोसिएशन के प्रदेश महामंत्री से बात की गई तो उन्होंने बताया कि मेस के खाने में छिपकली गिर जाने से जवानों की तबीयत खराब हो गई थी, जिनका इलाज सदर अस्पताल में चल रहा है।
आज पी टी सी पदमा स्थित गंगा बैरक का जो मेस का खाना बना था उसमें छिपकली गिर गया था और उसी छिपकली गिरा हुआ सब्जी को खाने से हमारे बयालीस जवान पैंतालीस जवान हमारे उसका प्रकोप में आ गए हैं और सभी का इलाज अभी Hazaribagh सदर हॉस्पिटल में चल रहा है।
सभी खतरे से बाहर हैं अभी?
सभी अभी खतरे से बाहर हैं।
जवानों का इलाज कर रहे डॉक्टर ने बताया कि food poisoning के चलते जवानों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां सभी जवानों की हालत स्थिर बनी हुई है।
लेके आए हैं, अभी क्या स्थिति है?
अभी तो सबका इलाज किया गया, कुछ उल्टी कर रहे थे, कुछ थे। बोला जा रहा है कि खाने में छिपकली गिर गया था, इसके कारण food poisoning सबको हुआ था। कुछ उल्टी कर रहे थे, उनका उपचार किया गया। अभी लगभग सब स्टेबल है, सबका पल्स बी पी लिया गया, हम भी बहुतों का लिए, सब अभी स्टेबल है, सब कोई भी अभी खतरा में नहीं है, सब खतरा से बाहर है।
आखिर सवाल यह उठता है कि जो जवान हमारे देश की रक्षा करते हैं, उनको दिए जाने वाले खाने में इस तरह की लापरवाही कैसे की जा सकती है। सरकार को जल्द से जल्द इस तरह की लापरवाही करने वालों पर सख्त कार्रवाई करनी पड़ेगी। सरकार को जल्द से जल्द इस तरह की लापरवाही करने वालों पर सख्त कार्रवाई करनी चाहिए। पंजाब केसरी टीवी के Hazaribagh से राजकुमार की रिपोर्ट।